नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है mapping series के लेक्चर सिक्स में, मतलब कि पार्ट फाइव में। इससे पहले हम पांच पार्ट डिस्कस कर चुके हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं और यहाँ से आपको आने वाले एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलेंगे। सिविल सर्विस के कई एग्जाम हो, UPSC हो, पीसीएस हो, बैंकिंग से संबंधित एग्जाम हो, एसएससी से संबंधित एग्जाम हो, वहाँ पे आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे। हमने काफ़ी जो महत्वपूर्ण टॉपिक ही डिस्कस किए हैं जो लगातार कई बार चर्चा में रहे हैं, वहाँ से हमने कई प्रकार के टॉपिक डिस्कस किए हैं और केवल टॉपिक ही नहीं डिस्कस किया है, हमने सारा रिस्पेक्टिव लोकेशन, हिस्ट्री और संबंधित जितने भी टॉपिक बनते हैं वो सारे हमने जो संबंधित टॉपिक है उसके संदर्भ में हमने बात की है। आज का टेबल ऑफ कंटेंट है। सबसे पहले टेबल ऑफ कंटेंट के बारे में बात जानने से पहले आपके बारे में बात जान लें कि I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और लगातार अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। और इसके बाद हम अपने टेबल ऑफ कंटेंट के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम ओडेसा पोर्ट पढ़ेंगे, ट्रांसनिस्ट्रिया पढ़ेंगे, अटल ब्रिज पढ़ेंगे, शिवलोक ज्वालामुखी वॉल्केनो पढ़ेंगे, साहिल रीजन पढ़ेंगे, मच्छू रिवर पढ़ेंगे और वेस्ट बैंक पढ़ेंगे। ये हमारे आज के टेबल ऑफ कंटेंट रहने वाले हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण कंटेंट है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है और लगातार न्यूज में रहा है। ठीक है, तो पहला हम पढ़ेंगे ओडेसा पोर्ट। ओडेसा पोर्ट क्यों चर्चा में था? ये ओडेसा पोर्ट आपको यूक्रेन में देखने को मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। चर्चा में इसलिए रहा क्योंकि रसिया ने यहाँ पे एयर स्ट्राइक की, इसलिए चर्चा में था। तो हमको ओडेसा पोर्ट की लोकेशन काफ़ी महत्वपूर्ण है और यहाँ के आसपास की जितनी भी लोकेशन आपको देखने को मिलेंगी वो भी हमको देखने की आवश्यकता है। ओडेसा पोर्ट को आउडस पोर्ट भी बोलते हैं, इस बात को आप ध्यान रखेंगे क्योंकि कभी ना कभी आपसे अल्टरनेटिव नेम भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। यूक्रेनियन सी पोर्ट है और ये लार्जेस्ट पोर्ट आपको देखने को मिलेगा किसका? ब्लैक सी का, क्योंकि आपको ब्लैक सी में देखने को मिलेगा। फिशिंग फ्लीट यहाँ पे काफ़ी अधिक मात्रा में होते हैं और एक कल्चरल एजुकेशनल सेंटर के रूप में भी आपको देखने को मिलेगा ओडेसा पोर्ट। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। दूसरी महत्वपूर्ण लोकेशन तो आपको ओडेसा ध्यान आया। अब जो महत्वपूर्ण जो लोकेशन है वो हम देखेंगे, जैसा कि आपको इधर ओडेसा पोर्ट देखने को मिलेगा, खेरसन आपको इधर देखने को मिलेगा। ये यूक्रेन की सिटी है, ये पोर्ट है, आपको ध्यान रखेंगे। अब हम बात करते हैं ब्लैक सी लगातार चर्चा में रहा है तो ब्लैक सी से कौन-कौन सी कंट्री लगती हैं। इधर आपको ब्लैक सी देखने को मिलेगा। सबसे पहले बात करेंगे तो ब्लैक सी से तुर्की लगता है, जॉर्जिया लगता है, रसिया लगता है, यूक्रेन लगता है, क्रीमिया तो आपको इधर देखेंगे ही, और इधर आपको रोमानिया, बुल्गारिया देखने को मिलेगा। लेकिन आप एक चीज ध्यान रखेंगे, माल्डोवा यूक्रेन मतलब कि ब्लैक सी से नहीं लगता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगर आपको ब्लैक सी में जाना हो तो मेडिटेरेनियन सी से आएंगे, एजियन सी आपको देखने को मिलेगा, सी ऑफ मरमरा देखने को मिलेगा। यहाँ पे दो स्टेट है, एक यहाँ पे स्टेट है, एक यहाँ पे स्टेट है। तो दोनों के आप नाम बताएंगे कमेंट सेक्शन में, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं इन दोनों स्टेटों के नाम क्या हैं। फिर यहाँ से आप ब्लैक सी में जाएंगे, ब्लैक सी के बाद आप इधर से सी ऑफ अजोव में जाएंगे, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। दूसरी जो महत्वपूर्ण लोकेशंस है वो आप इस तरह से देख सकते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन सी जो आपको सिटी है वो ब्लैक सी से देखने को मिलेगी। यहाँ पे सेवस्तोपोल आपको देखने को मिलेगा, याल्टा देखने को मिलेगा, ठीक है, नावरोसिक देखने को मिलेगा, सोची देखने को मिलेगा, बेतुमी देखने को मिलेगा, तरबाजोन देखने को मिलेगा, ओडो देखने को मिलेगा, सैमसन देखने को मिलेगा और जुंगू डक्स देखने को मिलेगा, बुर्गास, बर्मा, बर्ना और कॉन्स्टेंटा आपको देखने को मिलेगा। ये इधर आपको ओडेसा देखने को मिलेगा ही, हमने ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब आपको करना क्या है, इस्तेमाल आपको देखने को मिलेगा। करना क्या है, एक दो बार आपको देखना है क्योंकि यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ब्लैक सी लगातार चर्चा में रहा है तो क्वेश्चन कई और डायरेक्शन में जा सकता है, कई प्रकार की डायरेक्शन हमको देखने को मिल सकती है, ठीक है। दूसरा एक रीजन और चर्चा में रहा है, लगातार रसिया के द्वारा यूक्रेन के ऊपर एयर स्ट्राइक की गई, बार लगातार चल रहा है, तो यूक्रेन और रसिया की कुछ लोकेशंस हैं लगातार चर्चा में रही हैं। सबसे जो महत्वपूर्ण जो लोकेशन है कर्माटॉर्स चर्चा में रहा है, तो आप बता देंगे इधर देखने को मिलेगी, खार्किव उधर देखने को मिलेगा, डेनिप्रो आपको इधर देखने को मिलेगा, मैरीपोल आपको इधर देखने को मिलेगा, ओडेसा इधर और कीव इधर, अबानो फ्रैंक्सविक्स आपको इधर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इनकी रिस्पेक्टिव लोकेशन आपको याद रखना है। अब जो महत्वपूर्ण जो चीज़ें हैं, इधर आपको डोनेत्स्क ओब्लास्त देखने को मिलेगा, लुहांस्क ओब्लास्त देखने को मिलेगा। ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ से प्रश्न बन सकता है। अब एक सिटी और चर्चा में रही है, ये मतलब कि सिटी तो नहीं, एक रीजन चर्चा में रहा है, उसका नाम है ट्रांसनिस्ट्रिया, ठीक है। अब ट्रांसनिस्ट्रिया क्या है, माल्डोवा यूक्रेन के मध्य विवादित एरिया है, मतलब कि डिस्प्यूटेड रीजन है। अब इसमें माल्डोवा क्या करता है, रसिया का साथ देता है। ये माल्डोवा आपको देखने को मिलेगा। अगर क्लियर पिक्चर देखना है तो आप इधर आए, इधर आपको माल्डोवा देखने को मिलेगा, इधर आपको ट्रांसनेसिया देखने को मिलेगा। तो माल्डोवा क्या करता है, रसिया का साथ देता है। तो यहाँ पे जो आर्म है वहाँ पे डिप्लॉय करने का प्रयास कौन कर रहा है, रसिया कर रहा है। ये वाला रीजन डिस्प्यूटेड है। तो यहाँ पे यूक्रेन इसका विरोध कर रहा है कि आप यहाँ पे जो आर्म है, चाहे वो न्यूक्लियर वेपन हो, क्यों डिप्लॉय करवा रहे हो, क्योंकि हमारी सॉवरेनिटी के खिलाफ ही जा सकता है। और जो वेस्टर्न कंट्री हैं वो भी यहाँ पे इसका वायलेट मतलब कि विरोध कर रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ ट्रांसनेसिया में क्या है, कुछ जो लोकेशंस हैं वो चर्चा में है।
कलवासना, मयाक और ट्रांसपोल। तो यहाँ पे ये क्षेत्र वाले ये रीजन से वाला चर्चा में था, इसलिए हमने इसको पढ़ लिया, दोनों एक साथ हमने पढ़ लिए, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। आपसे पूछा जाएगा कि ट्रांसनिस्ट्रिया क्या है, किन देशों से संबंधित है, तो आप बता देंगे माल्डोवा यूक्रेन से संबंधित है, ठीक है। यहाँ से आपको डेनिस्टर रिवर देखने को मिलेगी जो कि माल्डोवा यूक्रेन की क्या बनाती है, बॉर्डर बनाती है, इस बात को भी आप याद रखेंगे, ठीक है। और दूसरी बात कमेंट सेक्शन में आप हमें ये बताएंगे कि ब्लैक सी में कौन-कौन सी रिवर गिरती हैं। एक बार हमने आपको पढ़ाया था, उनका नाम आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे कौन-कौन सी रिवर ब्लैक सी में गिरती हैं, ठीक है। <clears throat> क्योंकि हम कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं तो उसको केवल सतह ही नहीं पढ़ सकते, उसको डीप में जाना पड़ेगा, तभी हमसे प्रश्न बन पाएगा, ठीक है। दूसरा महत्वपूर्ण न्यूज है अटल ब्रिज। अटल ब्रिज आपने पता ही है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया। अटल क्या फुट ओवर ब्रिज है, ये आपको साबरमती रिवर में देखने को मिलेगा, अहमदाबाद गुजरात में, ठीक है। तो हमने अटल ब्रिज पढ़ लिया। अब लेकिन हमारे लिए महत्वपूर्ण है साबरमती रिवर। साबरमती रिवर क्या है, सावर और हाथमती रिवर का कॉम्बिनेशन है, इन दोनों को मिलाकर हम बोल देते हैं साबरमती रिवर। और इसका origin Aravalli river Udaipur district में राजस्थान से हमको देखने को मिलता है, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक गल्फ ऑफ खंबात में मीट होती है after the 371 kilometre south western में चलकर राजस्थान गुजरात में आपको देखने को मिलेगी। मेजर इसकी ट्रिब्यूटरी देखने को मिलेगी, वकाल देखने को मिलेगी, हथमती देखने को मिलेगी, बटरक देखने को मिलेगी, सेही आपको देखने को मिलेगी। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं साबरमती रिवर है, एक रिवर आपको हाथमती रिवर देखने को मिलेगी, इसको हम बोल देते हैं क्या, इस वाली रिवर को हम बोल देते हैं सावर। इन दोनों को मिलाकर बनती है साबरमती रिवर, ठीक है। और, और भी कई रिवर हैं, जैसे खारी रिवर आपको इधर देखने को मिलेगी, मैसवो रिवर इधर देखने को, मंजोब रिवर इधर देखने को मिलेगी, बाटरक, ठीक है, मोहार रिवर आपको इधर देखने को मिलेगी, कोसाम्बी रिवर आपको इधर देखने को मिलेगी, बकाल रिवर आपको इधर देखने को मिलेगी। तो ये सारी लोकेशंस आपको पढ़ना है। साबरमती रिवर चर्चा में थी, हमने इसलिए पढ़ लिया। अब दूसरी महत्वपूर्ण न्यूज है, आपको लूनी रिवर ये देखने को मिलेगी, इधर आपको साबरमती रिवर देखने को मिलेगी, इधर आपको माही रिवर देखने को मिलेगी, इधर आपको नर्मदा देखने को मिलेगी, इधर आपको तापी रिवर देखने को मिलेगी। ये रन ऑफ कच्छ में जाती है, ये खंबात की खाड़ी में जाती है, ये भी खंबात की खाड़ी में जाती है, ये भी नर्मदा खंबात की खाड़ी में जाती है, दोनों तापी रिवर भी खंबात की खाड़ी में बनाती हैं। ये भ्रंश घाटियों के द्वारा बहती हैं, मतलब कि ऐसी नदियां हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर बहती हैं, इस बात को ध्यान रखें, प्रायद्वीपीय भारत की। अब <clears throat> इधर आपको चंबल, बनास, पार्वती, बेतवा रिवर देखने को मिलेगी। और जो चंबल है, मतलब कि पा-, बनास, चंबल, पार्वती, बेतवा आपको देखने को मिलेगी। यमुना रिवर की ये क्या है, ट्रिब्यूटरी देखने को मिलेगी। और यमुना रिवर कहाँ जाके मिलती है, गंगा में मिलती है। किसी दिन हम गंगा का रिवर सिस्टम डिटेल में पढ़ेंगे, सारी रिवर का एक पूरा लेक्चर बना देंगे, सीरीज बना देंगे, वो आप इजीली वहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी महत्वपूर्ण न्यूज है, आप इसको पढ़ सकते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण जो न्यूज है, जो शिवलक जो वाल्केनो है, ज्वालामुखी है, इधर आप पूरा map जब देखेंगे पूरा संपूर्ण रूप से, तो इधर आपको कामचटका प्रायद्वीप देखने को मिलेगा। एक कामचटका प्रायद्वीप में आपको शिवलिक जो वॉल्केनो है इधर देखने को मिलेगा, तो इसमें बड़ी मात्रा में वॉल्केनिक इरप्शन देखने को मिला है, इसलिए चर्चा में था। इधर आपको सी ऑफ अकोटक्स देखने को मिलेगा, इधर आपको गल्फ ऑफ सिक चिकोबा देखने को मिलेगा। तो लगातार चर्चा में था, हमने इसको पढ़ लिया। शिवलोक क्या है, largest and most active volcano है कहाँ का, कामचटका प्रायद्वीप का। दस हजार साल में सिक्सटीन टाइम ये इसमें इरप्शन हो चुका है, ठीक है। और ये क्या है, रिंग ऑफ फायर का क्या है, पार्ट है। इसमें दो पार्ट देखने को मिलेंगे, ओल्ड शिवलक और यंग शिवलक, इस बात को ध्यान रखेंगे। अब दूसरा आप देखेंगे तो एक नज़र में आप देखें पिछोरा लेक इधर देखने को मिलेगी, लाइफ बॉय लेक इधर देखने को, लाइफ बॉय सावन नहीं, लाइफ बॉय लेक इधर देखने को मिलेगी, ट्रूएट लेक इधर देखने को मिलेगी, ऑलिव बैक्ट लेक इधर देखने को मिलेगी, लेक सुकोक इधर देखने को मिलेगी, उल्टा पीटलैंड आपको इधर देखने को मिलेगा, कुरिल आइसलैंड आपको इधर देखने को मिलेगा, जो कि रसिया और जापान के मध्य क्या है, डिस्प्यूटेड आइसलैंड है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। इधर आपको बैरिंग सी देखने को मिलेगा, ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। रिंग ऑफ फायर की बात करें तो आपको इधर रिंग ऑफ फायर देखने को मिलेगा। जैसा कि आपको पता है रिंग ऑफ फायर क्या है, यहाँ पे क्या है, कन्वर्जेंट प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट होता है, मतलब एक प्लेट इधर से इधर जा रही है, एक प्लेट इधर से इधर जा रही है। तो इधर क्या है, महासागरीय प्लेट है, इधर क्या है, महाद्वीपीय प्लेट है, मतलब कि ओशिन, मतलब कि महासागर महाद्वीप प्लेट का आपस में कन्वर्जेंट हुआ, टकराव हुआ। टकराव के कारण यहाँ पे सबडक्शन होता है, जिसके कारण क्या होता है, ताप और दाब बढ़ता है, जिसके कारण जो मैग्मा है, लावा है, वो बाहर निकलता है, ठीक है। बाहर निकलने के बाद यहाँ पे अर्थक्वेक भी आता है, यहाँ पे वॉल्केनिक एक्टिविटी भी होती है कुल, और यहाँ पे बलित पर्वत भी बनते हैं। तो कुल मिला के कहा जाए कि ये क्या है, कन्वर्जेंट टेक्टोनिक मूवमेंट का एक क्या है, परिणाम है, एक रिजल्ट है, और जिसके कारण यहाँ पर रिंग ऑफ फायर देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी वॉल्केनिक एक्टिविटी देखने को मिलेगी। कुल मिला के कहें काफ़ी स्थिति यहाँ की खराब रहती है, मतलब कि लगातार यहाँ पे अर्थक्वेक आते रहते हैं, वॉल्केनिक इरप्शन होता रहता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। इसके माध्यम से आप देख पाएंगे कि बहुत सारे जो द्वीपीय राष्ट्र हैं, जापान है, इंडोनेशिया है, तो कन्वर्जेंट प्लेट टेक्टोनिक के कारण ही निर्माण हुआ है। ये भी क्या है, रिंग ऑफ फायर के पार्ट हमको देखने को मिलते हैं। तो सारे लोकेशंस आप याद रखेंगे। एक बार आप पॉज करके क्या करेंगे, इन सारे जितने भी माउंटेन हैं वो पॉज करके पढ़ेंगे, ताकि आपको रिस्पेक्टिव लोकेशन में कहीं कॉन्शियस माइंड में, सब कॉन्शियस माइंड में चीज़ चीज़ चली जाए और जिससे एग्जाम में आए तब ताकि आप उसको सही कर पाएँ, ठीक है। दूसरा साहेल रीजन चर्चा में है, क्योंकि फ्रांस के द्वारा एक ऑपरेशन यहाँ पे चलाया जा रहा था।
जिस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन बरखान। ऑपरेशन बरखान क्यों चलाया जा रहा था? क्योंकि एक काफ़ी टेररिस्ट एरिया है, टेररिस्ट एरिया है, यहाँ पे इलीगल एक्टिविटी काफ़ी अधिक मात्रा में होती है, इंटीरियर काफ़ी टफ है यहाँ का, सेफ हेवन एक्सट्रीमिस्ट के लिए माना जाता है, अनरेगुलेटेड यहाँ पे मतलब कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मनी लॉन्ड्रिंग की समस्या यहाँ पे देखने को मिलती हैं, टेररिस्ट एक्टिविटी एक्सट्रीमिज्म काफ़ी अधिक मात्रा में देखने को मिलता है। तो इसको दूर करने के लिए फ्रांस के द्वारा ऑपरेशन बरखान चलाया जा रहा था। तो इसको अब जो फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने अब उसको हटा लिया है, बंद कर दिया है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहले आपको याद रखना ऑपरेशन बरखान किस क्षेत्र से संबंधित, तो आप बता देंगे साहेल रीजन से संबंधित। अब साहेल रीजन में क्या है, बहुत सारे देश आते हैं, जैसे आप इधर आएंगे तो सेनेगल आएगा, इधर आएंगे तो मॉरिटानिया आएगा, माली आएगी, बुर्किना फासो आएगा, नाइजर आएगा, नाइजीरिया आएगा, चड़ आएगा, सूडान आएगा और इरिट्रिया आएगा। ठीक है, अब ये रीजन इसलिए और चर्चा में रहता है क्योंकि यहाँ पे ग्रेट ग्रीन वॉल बनाने की योजना चला रही है, क्योंकि जो सारा जो डेजर्ट है वो अधिक मात्रा में अपना मतलब कि एक्सपेंड ना हो सके, उसको रोकने के लिए यहाँ पे ग्रेट ग्रीन वॉल बनाई जा रही है, इसलिए चर्चा में है। और इसी की तर्ज में भारत के राजस्थान में जो थार डेजर्ट है वहाँ पे भी ग्रीन वॉल बनाने की योजना सरकार के द्वारा बनाई जा रही है, ताकि जो थार डेजर्ट है उसका एक्सपेंड ना हो सके। ठीक है, उसको कहीं ना कहीं हमको क्योर करना है, तो इस बात को भी आप याद रखेंगे। ठीक है, दूसरी महत्वपूर्ण है मोचू रिवर चर्चा में थी, जैसा कि आपने पता है। मोचू रिवर पर एक रिवर मतलब कि ब्रिज बना था जिसका नाम था, क्या नाम था, मोरबी रिवर, मतलब कि मोरबी ब्रिज बना था। इस ब्रिज में पंद्रह दिन की ओपनिंग, मतलब कि पाँच दिन की ओपनिंग के बाद ये टूट गया या फिर काफ़ी अधिक मात्रा में लोगों को डैमेज हुआ। इसको लोकली जोल्टो पुल भी बोलते हैं। ये मोरबी डिस्ट्रिक्ट गुजरात में आपको देखने को मिलेगा। इसको, ये ब्रिज आपको ब्रिटिश काल का बना था, लेकिन इसमें सरकार के द्वारा इसमें बहुत सारे सुधार किए गए, ओपन किया गया, लेकिन पाँच दिन बाद ये गिर पड़ा। इस बात को ध्यान रखेंगे। दूसरी महत्वपूर्ण बात है, इसको प्रिंसली स्टेट मोरबी के द्वारा बनाया जाता, बागाजी ठाकुर के द्वारा। दरबारगढ़ पैलेस को नजरबाग पैलेस से जोड़ने के लिए बनाया गया था। और इस पे दो ब्रिज डैम आपको देखने को मिलेंगे, मोचू डैम वन टू और मोचू डैम वन आपको देखने को मिलेंगे। ये सौराष्ट्र रीजन में नॉर्थ फ्लोइंग रिवर आपको देखने को मिलेगी, इस बात को भी आप याद रखें। ठीक है, मोचू रिवर की बात करें तो मंडला हिल्स से, जिसको जसदान हिल्स भी बोलते हैं, वहां से निकलती है, रन ऑफ कच्छ में जाके मीट होती है। सौराष्ट्र रीजन की नॉर्थ फ्लोइंग क्या है, रिवर है। इस टाइप का ब्रिज था, जैसा कि आपने समाचारों में देखा होगा, वो महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण है मोचू रिवर, इस बात को ध्यान रखें।
दूसरा, वेस्ट बैंक चर्चा में था क्योंकि इजराइल के सुप्रीम कोर्ट ने पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया, कहा क्योंकि वेस्ट बैंक का एक पार्ट है जिसको इजराइल ने ऑक्यूपाई कर दिया। ऑक्यूपाई करने के बाद वहाँ पे कुछ फलस्तीन लोग होते थे, उनको उनको हटाना था, तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया, जिसके कारण क्या हुआ, यहाँ पे विद्रोह वगैरह होने लगे। आपने समाचारों में कई बार देखा भी होगा। तो वेस्ट बैंक क्या है, लैंड लॉक वेस्ट एशिया की टेरिटरी है और इसमें आपको वेस्टर्न डेड सी देखने को मिलेगा। जैसा कि आप इधर जाएंगे डेड सी इधर इधर देखने को मिलेगा, इधर आपको गोलन हाइट देखने को मिलेगा और इधर आपको जेरूसलम देखने को मिलेगा, इधर आपको गजा स्ट्रिप देखने को मिलेगा, तल अवीव, हाइफा इधर इधर देखने को मिलेगा। तो कुल मिला के कहा जाए ये पूरा रीजन आपको इजराइल के मतलब कि कंट्रोल में है, केवल इसको छोड़कर। ठीक, गोलन हाइट की बात की जाए तो गोलन हाइट लेबनान से लगता है, सीरिया से लगता है, इधर आपको जॉर्डन से लगता है। Dead Sea West Bank of Jordan के मध्य देखने को मिलेगा। इसको हम बोलते हैं सिनाई पेनिनसुला। इधर आपको गाजा स्ट्रिप देखने को मिलेगी। तो इधर आपको मेडिटेरेनियन सी से आपको Lebanon, Israel, Gaza Strip, Syria नहीं लगता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। आप बताएंगे कमेंट करने में लगता है कि नहीं लगता है। चलो मैं आपको छोड़ता हूं। दूसरी महत्वपूर्ण बात है, दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें आपको कुछ महत्वपूर्ण सिटी याद रखनी है क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ है। जैसे कि आप इस map में जाएंगे, ये वाला रीजन गाजा स्ट्रिप है, ये हमेशा इजराइल के विरुद्ध रहते हैं। इधर आपको तल अवीव देखने को मिलेगा, इधर आपको हाइफा देखने को मिलेगा, इधर आपको लेबनान, इधर आपको लेबनान देखने को मिलेगा, सीरिया, जॉर्डन, इधर जाएंगे तो आपको इराक वगैरह देखने को मिलेगा। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही था। I hope पसंद आया हो। पसंद आया है तो लाइक करेंगे, नहीं आया तो डिसलाइक करेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। और आपको कौन सा लेक्चर चाहिए वो कमेंट सेक्शन में बताएंगे, इस बात को भी आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। और लगातार अपनी पढ़ाई करते रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। Thank you very much.